नमस्कार दोस्तो आपका हमारी चैनल में स्वागत है दोस्तो यदि आपके बच्चे का जनम गुरु वार सोड़ा मर्च दोजा 23 को जनम हुआ है तो आपके बच्चे पाया नक्षत्राशी और जनम अक्सर क्या रहेगा आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे दोस्तों यदि आपके बच्चे का जनम सोड़ा मार्च को सुबह 12 बच कर 45 मिनट एम से 6 बच कर 24 मिनट एम के बीच में जनम हुआ है तो आपके बच्चे पायरेगा तामर मूल नक्षत्र का चोथा चंड धनूरासी और भी अक्सर से बच्चे का जनम अक्सर निकलेगा और यदि आपके बच्चे का जनम 6 बच कर 25 मिनट एम से 12 बच कर 2 मिनट पी एम के बीच में जनम हुआ है तो आपके बच्चे पायरेगा तामर पूर्वा नक्षत्र का पर्थम चंड धनूरासी और भी अक्सर से बच्चे का जनम अक्सर निकलेगा और यदि आपके बच्चे का जनम 12 बच कर 3 मिनट पी एम से 5 बच कर 49 मिनट पी एम के बीच में जनम हुआ है तो आपके बच्चे पायरेगा तामर पूर्वा नक्षत्र का दूसर चंड धनूरासी और धै अक्सर से बच्चे का जनम अक्सर निकलेगा और यदि आपके बच्चे का जनम 5 बच कर 40 मिनट पी एम से 11 बच कर 13 मिनट पी एम के बीच में जनम हुआ है तो आपके बच्चे पायरेगा तामर पूर्वा नक्षत्र का दूसर चंड धनूरासी और फा अक्सर से बच्चे का जनम अक्सर निकलेगा और यदि आपके बच्चे का जनम 11 बच कर 14 मिनट पी एम से 14 बच कर 47 मिनट एम 17 मास 12 तेज को जनम हुआ है तो आपके बच्चे पायरेगा तामर पूर्वा नक्षत्र का दूसर चंड धनूरासी और दा अक्सर से बच्चे का जनम अक्सर निकलेगा धन्यवाद